नमस्कार, आप सभी व्यूअर्स का चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि AADHAR CARD के साथ अपना MOBILE NUMBER आप kaise_link कर सकते हैं। जी हाँ, AADHAR CARD के साथ अपना MOBILE NUMBER kaise_link कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बता दूं, यदि आपके AADHAR CARD के साथ कोई MOBILE NUMBER ऑलरेडी लिंक नहीं है तो आप घर बैठे या खुद से अपना MOBILE NUMBER अपने AADHAR CARD के साथ लिंक नहीं कर सकते हैं। जी हाँ, यदि आपके AADHAR CARD के साथ कोई MOBILE NUMBER लिंक नहीं है तो आप घर बैठे अपना MOBILE NUMBER अपने AADHAR CARD के साथ लिंक नहीं कर सकते हैं। बहुत सारी वीडियोज़ ऐसे हैं सोशल मीडिया पे जिसमें बताया जा रहा है कि आपके AADHAR CARD के साथ यदि कोई MOBILE NUMBER लिंक नहीं है तो आप घर बैठे खुद से अपना MOBILE NUMBER अपने AADHAR CARD के साथ लिंक कर सकते हैं। ये सारी जो दिखाई जा रही हैं सोशल मीडिया पे चीज़ें, ये सारी चीज़ें गलत हैं। जी हाँ, ये सारी, सारी चीज़ें गलत हैं। अगर आपके AADHAR के साथ कोई MOBILE NUMBER लिंक नहीं है तो आप खुद से घर बैठे अपना MOBILE NUMBER अपने AADHAR CARD के साथ लिंक नहीं कर सकते हैं। ऐसी कोई सुविधा अभी AADHAR CARD की जो वेबसाइट है UIDAI ने नहीं शुरू की है। जी हाँ, ऐसी कोई सुविधा UIDAI ने नहीं शुरू की है जिससे कोई भी व्यक्ति अपना AADHAR CARD के साथ MOBILE NUMBER घर बैठे खुद से लिंक कर पाए, यदि उसका मोबाइल पहले से लिंक नहीं है। तो ये चीज़ मैं नहीं कह रहा हूँ, ये चीज़ मैं जो AADHAR की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर क्लियर लिखा हुआ है। जैसा कि आप सभी जानते होंगे, AADHAR CARD की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो है U I D A I dot gov dot in. उनके वेबसाइट पे क्लियर दिया हुआ है कि यदि आपका MOBILE NUMBER आपके AADHAR के साथ लिंक नहीं है तो आप खुद से घर बैठे ये काम नहीं कर सकते हैं। तो देखिए, इस समय मैं AADHAR CARD की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसी के एक वेब पेज पे हूँ और इस वेब पेज पे देखिए, ये वेब पेज है registered mobile number. Registered mobile number के बारे में इस वेब पेज पे इंफॉर्मेशन दिया हुआ है और ये AADHAR CARD के जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसी का एक वेब पेज है। यहाँ पर क्लियर लिखा हुआ है, if you have not registered your mobile number while enrolling for Aadhaar, you are required to visit a permanent enrolment centre to get it registered. जी हाँ, यहाँ बोला जा रहा है कि यदि आपके AADHAR CARD के साथ कोई MOBILE NUMBER रजिस्टर्ड नहीं है तो रजिस्टर्ड करने के लिए आपको विजिट करना होगा परमानेंट इनरोलमेंट सेंटर। जी हाँ, AADHAR CARD का जो परमानेंट इनरोलमेंट सेंटर है वहाँ पर आपको विजिट करना होगा। यानी कि आप घर बैठे खुद से अपना MOBILE NUMBER अपने AADHAR CARD के साथ लिंक नहीं कर सकते हैं, यानी कि रजिस्टर्ड नहीं कर सकते हैं। इसके लिए आपको AADHAR CARD का जो इनरोलमेंट सेंटर है, आपका नियरेस्ट इनरोलमेंट सेंटर, वहाँ आपको विजिट करना होगा और वहाँ विजिट करके ही वहाँ पर आप जाएंगे अपना डॉक्यूमेंट्स लेके और एक फॉर्म भी फिलअप करना होगा, फॉर्म फिल करके जमा देंगे तो उसके बाद ही इनरोलमेंट सेंटर से ही आपका AADHAR CARD के साथ आपका MOBILE NUMBER लिंक हो पाएगा। तो ये चीज़ गलत है जो सोशल मीडिया पे दिखाया जा रहा है कि आप अपना AADHAR CARD में अपना MOBILE NUMBER खुद से आप लिंक कर सकते हैं, ये बिल्कुल गलत है, झूठ है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर जैसे बोला हुआ है, अब आपको क्या करना है मैं आगे बताता हूँ। ये जो लिखा हुआ है आप परमानेंट इनरोलमेंट सेंटर, तो इस परमानेंट इनरोलमेंट सेंटर पर क्लिक करेंगे तो आप खोज पाएंगे कि आपके इलाका में, आपके क्षेत्र में, आपके आसपास में कौन सा AADHAR CARD का परमानेंट इनरोलमेंट सेंटर है जहां AADHAR CARD से रिलेटेड काम हो रहा है। तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है, परमानेंट इनरोलमेंट सेंटर। इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए एक और पेज खुल जाएगा। अब इस पेज पे आने के बाद देखिए आप आपके क्षेत्र में जो भी आपके नियरेस्ट aadhar इनरोलमेंट सेंटर है उसको फाइंड कर पाएंगे, खोज पाएंगे। खोजने के लिए क्या-क्या प्रोसेस है, पहला स्टेट वाइज आप खोज पाएंगे, दूसरा पिन कोड वाइज आप खोज पाएंगे, तीसरा सर्च बॉक्स यानी कि कुछ डिटेल्स देके खोज पाएंगे। तो सपोज करिए मैं पिन कोड वाइज खोजना चाहता हूँ कि मेरे एरिया में कौन सा नियरेस्ट जो है aadhar इनरोलमेंट सेंटर है। तो आपको देखिए यहाँ पर पोस्टल पिन कोड, आपको इस पर क्लिक करना है। पोस्टल पिन कोड पर मैंने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपको पिन कोड डालना है, उसके बाद आपको इसे चेक कर देना है यानी टिक कर देना है, एक्सेप्ट कर लेना है। और उसके बाद आपको नीचे देखिए कैप्चा दिया हुआ है, ये कैप्चा, इस कैप्चा को आपको यहाँ पे फिल करना है। और सबसे नीचे लोकेट अ सेंटर, तो आपका नियरेस्ट जो aadhar इनरोलमेंट सेंटर है वो दिख जाएगा। चलिए सबसे पहले मैं पिन कोड यहाँ फिल करता हूँ, उसके बाद कैप्चा फिल करता हूँ। पूरा प्रोसेस आपको मैं करके दिखा रहा हूँ। सबसे पहले मैं अपना पिन कोड फिल कर रहा हूँ। तो मैंने एक पिन कोड यहाँ फिल कर दिया। अब यहाँ पर जो शो ओनली परमानेंट सेंटर, तो अगर इस पर टिक करेंगे तो परमानेंट जो सेंटर होगा वो सारा शो करेंगे। तो चलिए इसको टिक कर लेते हैं। ठीक है, अब उसके नीचे यहाँ पर कैप्चा देना है तो कैप्चा फिल कर लेते हैं। कैप्चा एज it is जैसा है वैसा ही आपको फिल करना है, थोड़ा सा भी डिफर होगा तो नहीं दिखेगा। देखिए अब मैंने कैप्चा ही फिल कर दिया। तो यहाँ पर मैंने टोटल चीज़ फिल किया। सबसे पहले पिन कोड डाल दिया, उसके बाद शो ओनली परमानेंट सेंटर इसको भी मैंने सिलेक्ट कर लिया, और उसके बाद सबसे नीचे जो है आपको कैप्चा ही फिल कर दिया। अब locate a centre, locate a centre पर क्लिक करेंगे तो नियरेस्ट सेंटर दिख जाएगा। तो चलिए इस पर क्लिक करते हैं। देखिए क्लिक करने के बाद ही एड्रेस आ गया, कहाँ कहाँ पर ये इनरोलमेंट सेंटर मेरे नियरेस्ट कौन कौन सा इनरोलमेंट सेंटर है मेरे क्षेत्र में, मेरे एरिया में, वो दिख गया। मैंने पिन कोड डाला तो देखिए सबसे पहला जो इनरोलमेंट सेंटर का एड्रेस आ गया, देखिए लिखा हुआ है।
Registered India post, address Lal Bazar PO, Lal Bazar Kolkata, Kolkata GPO West Bengal seven lakh one. इस तरह से नियरेस्ट जितने भी इनरोलमेंट सेंटर है सारा का डिटेल्स आ गया। देखिए सेकंड में एक और आ गया इंडिया पोस्ट, यानी कि पोस्ट ऑफिस में हो रहा है। इस तरह से जितने भी इनरोलमेंट सेंटर आपके आसपास में देखिए सबका लिस्ट ही आ जाएगी, पूरा डिटेल्स आ गया, लिस्ट आ गया। तो इस तरह से आपको इनमें से किसी भी इनरोलमेंट सेंटर जो आपके करीब में है आपको जाके वहाँ पर ही आप अपना mobile number अपने AADHAR CARD के साथ लिंक कर पाएंगे। इसलिए सोशल मीडिया पर फैल रही ये गलत खबरों पर ध्यान मत दीजिए। अगर आपका आधार के साथ आपका मोबाइल लिंक नहीं है तो नियरेस्ट इनरोलमेंट सेंटर फाइंड करें और जाएं और वहां पर जाके अपना AADHAR CARD के साथ अपना mobile number Link करें, यानी कि रजिस्टर करें। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा और यदि मेरा चैनल अच्छा लगता हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। Thank you, धन्यवाद।